सर एग्जाम में क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो घर आके समझ लिया करो, क्लियर है? बस यही फर्क है कि घर आ करके हर बार समझ के जाओगे ना तो पेपर काफी देने पड़ जाएंगे जिंदगी में। जैसे कि नॉर्सेट का तीन तारीख को पेपर है, तीन तारीख को पेपर समझ में नहीं आएगा, चार से बहुत ज्यादा समझ में आएगा, तो फिर वही लाइन निकल के आएगी कि अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। तो बेटा एग्जाम में समझने की कोशिश करो, और जो पहले तैयारी करके जाते हैं ना उन्हें एग्जाम में समझ में आता है, भगवान की कसम आके आता है, लिख के दे सकता हूं, चलेगा। क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, एग्जाम में क्वेश्चन समझ में नहीं आने का कारण क्या है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। खूब सारे लोग मुझे बोलते हैं कि यार सिद्धार्थ मैं क्या करता हूं कि जैसे ही कोई मेरे अंदर स्ट्रेस आता है मैं घबरा जाता हूं, तो मैं उन्हें बोलता हूं तुम कायर हो, स्ट्रेस के लेवल में तुम घबरा जाते हो, स्ट्रेस के लेवल में तुम्हारा हाथ पैर फैल जाए, फूल जाता है, फैल जाता है, इसका मतलब तुम्हारे अंदर क्वालिटी नहीं है मेरे दोस्त, क्वालिटी इंप्रूव करो। अरे कठिन परिस्थितियों में जो खुद को साबित करे वही तो अच्छा किंग हो कहलाएगा। अरे घर पे तुम्हारा, कई लोग होते हैं ना कि मैं घर पे बैठा बैठा मेरा बहुत दिमाग चलता है, लेकिन मुझे कोई अचानक से कुछ पूछ ले तो मेरा दिमाग नहीं चलता। अरे बेवकूफ इंसान, तेरा दिमाग जब चलना होता है जब चलता नहीं है, तेरा तेरे बीबी के सामने बैठे बैठे तेरा बहुत दिमाग चलता है कि आज आलू की सब्जी बना दे, आज दाल बना दे, आज पनीर पनीर बना दे, पनीर सिजलर बना दे, ये बना दे, वो बना दे, तो वो दिमाग काम नहीं कहलाता है। इंटेलिजेंसी किसे बोला जाता है, आईक्यू लेवल किसे बोला जाता है, जजमेंट किसे बोला जाता है, डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी किसे बोली जाती है कि ऑन the spot बोले गए शब्द, ऑन the spot लिया गया डिसीजन, कठिन परिस्थितियों में खुद को साबित करना। ध्यान रखिएगा क्रिकेट के खिलाड़ी बहुत होते हैं, लेकिन जब आपने महेंद्र सिंह धोनी को देखा होगा, जब सारी परिस्थितियां विपरीत होती है तो वो मैच को निकाल के लाता है। That is a king of cricket, इसी को किंग बोला जाता है। बाकी आसान परिस्थितियों में अगर आपको सबको ही पता है कि मान लीजिएगा तीन सौ बॉल है, अरे तीन सौ बॉल में एक सौ साठ रन चाहिए तो कोई बना लेगा, उसमें कहीं का स्ट्रेस लेवल है। सामने कौन है, जिम्बाब्वे है। अरे सर तीन सौ बोले एक सौ साठ रन चाहिए, सामने जिम्बाब्वे, मैच को उल्टा कर दो, एक सौ साठ बोले तीन सौ रन चाहिए, सामने कौन है, साउथ अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड है, उतार दो धोनी को, गारंटी है मैच को निकाल के ले आता है। क्यों? Because उसका स्ट्रेस लेवल, उसका जजमेंट, जो उसका टेम्पर है, उसका आईक्यू लेवल है, वो स्ट्रेस लेवल में और ज्यादा शार्पनेस के साथ सोचता है। इंपॉर्टेंट चीज सर, वो क्यों सोचता है? क्योंकि जितना स्ट्रेस मैदान में क्रिएट होता है उससे हजार गुना स्ट्रेस वो अपने मैदान के बाहर खुद के ऊपर क्रिएट कर लेता है। तो आप लोग भी exam Hall में जितना स्ट्रेस क्रिएट होना उससे ज्यादा स्ट्रेस पहले क्रिएट कर लो। अरे उसका उससे ज्यादा क्रिकेट है, उससे ज्यादा स्ट्रेस कब क्रिएट कर लो, खुद के ऊपर पहले क्रिएट कर लो। ये एग्जाम का एटमॉस्फेयर यही है कि अजीबो गरीब क्वेश्चन डालना, पहले सोल्व करो, do maximum question practice, पहले उतने क्वेश्चन सोल्व कर लो कि आप Exam Hall में जब जाओगे तो उसका स्ट्रेस आपको हल्का लगेगा। क्या लगेगा? हल्का लगेगा। मेरे जबान से आपने सबसे ज्यादा कोई यही शब्द सुना होगा। आप खूब सारे बच्चों का जब भी मैसेज आता है मैं कुछ रिप्लाई देता हूं या नहीं देता हूं तो दो रिप्लाई जरूर देता हूं, स्टे कनेक्टेड और दूसरा do maximum question practice. खूब सारे एक एक बच्चे के पास में ये सात सात आठ आठ बार यही मैसेज चला गया, do maximum. क्यों? वो हर बच्चे का एक ही क्वेश्चन है, सर मैं क्या करूं, और मेरा एक ही जवाब है, क्वेश्चन प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा कर, क्वेश्चन प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा कर। तो Exam Hall का स्ट्रेस कम करने का सबसे बढ़िया तरीका है, एग्जाम से पहले खुद के ऊपर इतना ज्यादा स्ट्रेस क्रिएट कर ले कि Exam Hall का स्ट्रेस आपको बहुत छोटा लगेगा।
क्या लगेगा? वो छोटा लगेगा। लेकिन अगर पहले छोटा स्ट्रेस लेके जाओगे तो एग्जाम वाला बहुत ज्यादा स्ट्रेस लगेगा और आप उसमें टिक ही नहीं पाओगे, आप आउट ऑफ बाउंड्री हो जाओगे, पहले ही हो जाओगे, ये मेरी गारंटी है। तो आपको मैं इतने लंबे टाइम से, आपको पता है कि जब मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस करा सकता हूं तो मैं थ्योरी नहीं करवा सकता। आपको एक एक क्वेश्चन में रैशनल डाल डाल के इतना लपेट रहा हूं तो ये मैं थ्योरी भी तो करवा सकता था, लेकिन थ्योरी इसलिए नहीं करवाई कि एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा और थ्योरी कितनी भी स्ट्रांग होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्वेश्चन कैसे जजमेंट में लाते हो वो इंपॉर्टेंट चीज है। इसीलिए तो पिछले दो साल में कंटिन्यू एक दिन भी क्लास कैंसिल नहीं करते हुए आपको लगातार ताबड़तोड़ क्वेश्चन करवाए जाते हैं। सारे क्वेश्चन साथ में क्यों करवाए जाते हैं? क्योंकि एग्जामिनर सारे क्वेश्चन एक साथ में पूछता है, सब्जेक्ट वाइज नहीं डालता है। तो ये सारी चीजें मैं आपके सामने वो स्ट्रेस लेवल डेली क्रिएट करना चाहता हूं जो एग्जामिनर एक दिन क्रिएट करना चाहता हूं। मेरी सोच यह है कि मैं चार सौ, अरे चार सौ अठहत्तर एपिसोड तक आपके दिमाग में जो स्ट्रेस लेवल क्रिएट कर दिया, आपका नॉर्सेट तक लगभग अपन पांच सौ, साढ़े पांच सौ एपिसोड पहुंच जाएंगे। इतना स्ट्रेस जिस बच्चे ने रोज सहन कर लिया उसको नॉर्सेट बहुत छोटी चीज लगेगी मेरे भाई। जब नॉर्सेट में जाओगे तो आप बोलोगे ये, ये ऐसा तो मैं रोज गेम खेल के आता हूं, यही है क्या, ये तो मैं डेली डील करता हूं, तू पूछ क्वेश्चन में देता हूं जवाब।